इस्टल नीज 20 से मैं अरुन कुमार शाही अभी शहर के परसीद बावा गरीब नाथ धाम के मुख्य पुजारी बिनय पाठक जी से मैं बात कर रहा हूँ छट जैसे महान पर्व के संबन्द में महराजी आप छट के पर्व के संबन्द में पुरिसी जानकारी दें छट पर अब बिहार ही नहीं पूरे देश ही नहीं उत्तर भारत के मां खासकर बात कर रहा हूं या जो बिहार के लोग दक्षिन में भी जाके बस गया हैं वहां भी वो लोग और विदेश में छट की पुजा की जाती है यह एक अदूद पुजा है इसमें डूबते हुए सू को लोग आरदिते हैं लेकिन बहुते हुए सुर्ज की उपासना के साथ को महापर वर्भास हो समापन होता है उसके पारान होता है यह चार है लेकिन मुक्षिता तीन दिवस मुक्य होता है इसमें पहला होता है नहाग इसके पहले में बता दूँ जो है पहले से ही गेहूं सुखाते हैं छट पे धोते हैं सुखाते हैं फिर वह वह आटा चक्की यह पहले तो घर में ही लोग पिस्थे थे लेकिन वह आटा चक्की जो धुलाता है और आटा चक्की वाले भी लोग अपने आटा चकी को धोते हैं कि वह थेकवा जो बनता है कि बिहार में ही वह खास्यी मिकनेर का खास्याइट है तो वह बनाते हैं तो यह जिरू करते है और चीडिया नहीं चूँगने दिया है किए जूटा हो जाएगा अगर किसी बच्चे से लात प्यारीय कुछ सढ या कूछ हो जाता है फिर उसको तामती 2 मारती Nations एंग सुपोर जाती हैं उसको मारती हैं और कहती हैं सुपर्ज वरद होता है हम कि किया मैं समस्ता हुँ हमारे बिहार भारत के वह टो नहीं ने आठ तारीको नहाँ खाय है तो नहाँ खाय के मतलब होता है mäß उसके पहले से बहुत लोग तो बोत वेकिन भी लह सुन प्याज नहीं खाते हैं लेकिन जू खाते हैं तोऊदिन से वह News 20